फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो अगर आप देखते हैं तो आपके जहन में अगर ये बात कभी भी आती है कि एयरलाइन एयरपोर्ट में जॉब पाने के लिए क्या कोई कोर्स करना ज़रूरी है, कैबिन क्रू बनना चाहते हूँ या फिर चाहता हूँ, ग्राउंड स्टाफ बनना चाहता हूँ, चाहती हूँ, तो क्या मुझे कोई कोर्स करना चाहिए या फिर नहीं। अभी जो आपको वीडियो में बताऊंगा, अगर आपने उसको ध्यान से समझा जाना तो आपके इस सवाल का जवाब ज़रूर मिल जाएगा। दोस्तों, एयरलाइन एयरपोर्ट में जॉब पाना लगभग मान सकते हैं उन सभी का सपना होता है जो कि कहीं ना कहीं एविएशन इंडस्ट्री को जानते हैं, एयरलाइन में काम करना चाहते हैं, एयरपोर्ट में काम करना चाहते हैं। तो दोस्तों, इसके बारे में जानकारी पाने के लिए जब आप जाते हैं गूगल पे, वहाँ पर चेक करते हैं एयरलाइन में जॉब कैसे पाएँ, एयरपोर्ट में जॉब कैसे पाएँ, how to become ground staff, cabin crew, pilot, each and everything, तो आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस आते हैं। और इन ऑप्शंस के बाद कई बार ऐसा होता है कि आपको एक छोटा सा फॉर्म फिलअप करने का ऑप्शन आ जाता है जिसमें आप अपना डिटेल डालते हैं, नेम, एड्रेस, टेलीफोन नंबर डालते हैं और उसके एक दो घंटे के बाद ही आपके पास कोई ना कोई कॉल आने लगती है जिसमें आपको ये बताया जाता है कि आपने क्वेरी की थी और आप शॉर्टलिस्ट हुए हैं एयरलाइन एयरपोर्ट में जॉब के लिए। वहाँ पर आपको बताया जाता है कि आपका सिलेक्शन हो गया है, इंटरव्यू प्रोसेस को कंप्लीट करने के लिए, जॉब पाने के लिए आपको एक छोटा सा कोर्स करना है। वीडियो के आखिरी में डेफिनेटली मैं अपनी एक्सपर्ट सजेशन आपको दूंगा कि आपको ऐसा करना चाहिए कि नहीं, लेकिन उसके पहले मैं आपको कुछ दिखाना और समझाना चाहूँगा। सो फ्रेंड्स, चैनल पे पहली बार आ रहे हैं, लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर लीजिएगा। फ़ायदा ये होगा कि इसी तरह के वेरी इन्फॉर्मेटिव कंटेंट्स आपको मिलते रहेंगे। सो फ्रेंड्स, एयरलाइन एयरपोर्ट में मेरा जो मोर देन 18 इयर्स का एक्सपीरियंस है उसके बेसिस पे आपको कुछ दिखाना चाहता हूँ। दोस्तों, अभी जो आप देख पा रहे हैं वीडियो के स्क्रीन पे, ये है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया इंडिगो एयरलाइंस की ग्राउंड स्टाफ और कैबिन क्रू के लिए। ये है गो एयर का और ये है विस्तारा एयरलाइन का डिटेल। यहाँ पर आप कहीं भी ऐसा नहीं देख रहे हैं जहाँ पर ये लिखा गया हो कि आपके पास कोई कोर्स होना चाहिए, आप कोई कोर्स किए होने चाहिए, जो रिक्वायर्ड एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन, आपके पास कुछ सर्टिफिकेट होना चाहिए। सिंपल जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मांगी गई है वो ये। दोस्तों, इंडिया में एक्टिव ये जो एयरलाइंस हैं, मैं आपको अकासा का भी दिखा रहा हूं, आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर कहीं भी ये मेंशन नहीं किया गया है कि आपके पास कोई कोर्स होना चाहिए, कोई सर्टिफिकेट होना चाहिए। सिंपल जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो अभी आप देख पा रहे हैं वीडियो के स्क्रीन पे। तो अब बात आती है कि एयरलाइन आखिर मांगती क्या है ग्राउंड स्टाफ या फिर कैबिन क्रू बनने के लिए। सबसे जो पॉइंट नंबर वन आता है वो ये बेसिक जो eligibility criteria in terms of education qualification. Cabin crew के लिए maximum of the airlines 12th मांगती है इंडिया में, ग्राउंड स्टाफ के लिए हो गया आपका ग्रेजुएशन।
English speaking, communication skill, body language, आपकी पर्सनालिटी प्लेजेंट होनी चाहिए। जिस जॉब के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, अगर आप कस्टमर सर्विस के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो कस्टमर से भी आपका नेचर होना चाहिए। अगर आपके पास एनसीसी का बैकग्राउंड है तो सिक्योरिटी में कहीं ना कहीं आपको बेनिफिट्स मिलते हैं। ये है वो रफली डिटेल्स। इसमें कुछ डेटा, फॉर एग्जांपल किसी एयरलाइन में कैबिन क्रू बनने के लिए, एग्जांपल मैं बात कर रहा हूँ इंडिगो एयरलाइंस की, तो 155 सेंटीमीटर आपकी मिनिमम हाइट होनी चाहिए। किसी और एयरलाइन में जाएंगे तो आपको 157 मांगा जाएगा, 158 मांगा जाएगा, 160 मांगा जाएगा। यानी कि ये है वो बेसिक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो कि आपको होल्ड करना चाहिए। यहां पर कहीं भी ऐसा नहीं लिखा गया है किसी सर्टिफिकेट, किसी कोर्स के बारे में। तो दोस्तों अब बात करते हैं मेरी राय क्या है इसके बारे में, मेरा एक्सपर्ट सजेशन क्या है। दोस्तों ये जितनी भी चीज़ें आपको आती हैं, कोई भी अगर आपको कहता है ये कोर्स कर लो, वो कोर्स कर लो, यहाँ पर एडमिशन ले लो, सो फ्रेंड्स सबसे पहले आप ये समझिए कि जो भी आप कोर्स कर रहे हैं, अगर कैबिन क्रू के रिगार्डिंग कोई कोर्स करने जाते हैं तो आज के टाइम में जो नॉर्मल कोई भी इंस्टीट्यूशन हो वहां पर 1.5 से 2 लाख रुपए लग जाते हैं, बहुत बड़ा अमाउंट है। ग्राउंड स्टाफ के रिगार्डिंग अगर आप कोई कोर्स करने जाते हैं, जो कि अक्सर कंपनीज कहती हैं, कंपनीज मतलब ये वो कंपनीज होती हैं अक्सर जो कि कहीं ना कहीं आपके पैसों को डुबाना चाहती हैं, अपना फ़ायदा कमाना चाहती हैं, तो वो आपको जो कोर्स बोलेंगी, कोई सर्टिफिकेट मांगेंगी, उसका खर्चा कम से कम अराउंड 50,000 पड़ जाता है। और इसके बाद बेनिफिट क्या होता है, आप में से वो लोग जो कि अभी मेरा वीडियो देख रहे हैं, आप समझ सकते हैं कि इसके बाद होने को कुछ भी नहीं होता है। तो दोस्तों मेरी एक्सपर्ट राय, मेरी राय अगर ये माने तो सिंपल सी बात यह है कि एयरलाइन एयरपोर्ट में जॉब पाने के लिए आई डोंट थिंक कि किसी भी कोर्स को करने की ज़रूरत आपको पड़ सकती है। दोस्तों मैंने जो बताया 3 पॉइंट्स पे आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, यानी कि बस एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पे वर्क कीजिए, अपनी पर्सनालिटी को थोड़ा सा इंप्रूव कीजिए, कॉम्पिटिटिव इन्वायरमेंट में आप रहने की कोशिश कीजिए, मेंटली और फिजिकली दोनों। और हाँ, कम से कम 6 महीने तक मेरे किसी भी वीडियो को मिस मत कीजिए। बिलीव मी, मैं गारंटी देता हूं, अगर ऊपर वाले ने चाहा और आपने सही तरीके से मेहनत किया तो आपका सिलेक्शन कहीं ना कहीं ज़रूर हो जाएगा। मेरी बातें सही लगती हैं, चैनल काम का लगा, लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक।